हलो दोस्तों स्वागत थे एक बर फिर हमारे यूटूब चैनल पर दोस्तों आज की वीडियो कर्व के बारे में है जिसका हिंदी में अर्थ होता है गोलाई तो गोलाई से रिलेटेड जितने भी इंपोर्टेंट पॉइंट है इसके बारे में हम लोग इस वीडियो के माद्यम से जानेंगे समझेंगे जिसमें वर्साइन, सुपर एलिवेशन, कैंट, ट्रांजिसन, सर्कुलर, डिग्री आफ कर्व और भी बहुत सारे इंफॉर्मिटिव चीजे जो इसमें सेंट्रिशूगल फोर्स लगता है इसके बार बार आता है इसके बारे में भी हम लोग फूल कंसेप्ट जानेंगे तो आप लोग वीडियो के लाश्ट तक जरूर बने रहेगा और जो भी भाई बंदों हमारे चैनल पर नए विजिट कर रहे हैं उनसे निवेदान है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके वेल आइकन को प्रेस कर लेंगे ताकि ऐसी लेटेस्ट वीडियो अपनों को मिल सके तो चलिए जल्दी से शुरू करते हैं सबसे पहले देखते हैं वाट इज कर्व कर्व क्या होता है कर्व इज ए लाइन आफ फीच नो पार्ट इज स्ट्रेट वन वे टू रिकोगनाईज एक कर्व is that it bends and changes its direction at least once मतलब वक्र या गुलाई एक ऐसी रेखा है जिसका कोई भी भाग सीधा नई होता है वक्र को पहचानने का एक सही तरीका यह है कि यह जुकता है और कम से कम एक बार अपनी दिशा को अवस्य बदलता है इसी को हम लोग कर्व करते हैं और गुलाई में जभी ट्रेन क्रोस करती है ता आप लोग देखे होंगे जहां से गुलाई स्टार्ट होती है उसके किनारे पर एक कर्व बोर्ड होता है जिसमें निमलिखित बातें लिक्की रहती है जिसमें कॉर्व नंबर, लोकेशन, डिग्री आफ कर्व, रेडियस, इस बिजाइन वर्षाइन उसमें मेंसन रहते हैं जिसको देख करके यह बताया जा सकता है कि यह कितने डिग्री का कर्व है इसके बाद तेकि गुलाई के तीन पार्ट होते हैं देर आर थ्री पार्ट आफ कर्व पहला ट्रांजीशन दूसरा सर्कुलर और तीसरा फिर से ट बता देता हूं जैसे यह एक कर्व है तो इस कर्व के दोनों साइट जहां से कर्व सुरू होती है और लास्ट होती है दोनों साइट पर ट्रांजीशन वाले पार्ट होते हैं और बीच वाले जो पार्ट होते हैं उसको सर्कुलर पार्ट बोला जाता है सर्कुलर पार्ट ब पर एलिवेशन जिसमें आउटर रेल आलवेच हाई होता है और जिसको क्रोस लेवल भी बोला जाता है जिसमें लिफ्ट और राइट रेल लोग अथवा हाई होता है इसके बाद चेक रेल इन कर्व और कुछ इंपोर्टेंट फैक्ट के बारे में हम लोग आगे देखेंगे तो आप लोग वीडियो के लाश तक जरूर बने रहिएगा और वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज लाइक कमेंट और सेयर जरूर किजिएगा तभी हमको पता चलेगा कि वीडियो आपनों को अच्छी लग रही है ताकि मैं ऐसी वीडियो अपलोड कर सकूँ और चैनल को भ ले ट्रांजीशन समझते हैं ट्रांजीशन कर्व के बारे में एन इजमेंट कर्व विच है करवेचर चेंज थ्रो आउट इट्स लेंथ एक सहजता वक्र जिसकी लंबाई में वक्रता परिवर्तन होता है इसी को ट्रांजीशन बोला जाता है इसके बाद वर्साइन देखत measured at the mid point of a chord from the arc of curve track वर्साइन घुमावदार track के चाप से एक कार्ड के मद्ध बिंदू पर मापा जाने वाला लंबत दूरी होता है अब इस figure के मादम से हम लोग समझते हैं वर्साइन कैसे मापा जाता है जैसे ये काले पट्टी वाला जो गोल रेखा है यह एक कर्व है अब इस कर्व पर जितनी भी लेंथ होती है कर्व की उस लेंथ को विभिन इस्टेशनों के रूप में हम लोग डिवाइट करते हैं और यह इस्टेशन इस्टेशन नहीं होता है एक परकार का लोकेटड इंडिकेट करने के लिए एक पॉइंट बिदू होता है जिसको हम लोग विभिन इस्टेशनों में बाट देते हैं और इस्टेशन की लंबाई होती है कम से कम पांच मिटर तो यह पांच मिटर की जो लंबाई होगी इस पर जब 20 मिटर का एक कोर्ड लेंथ लेंगे एक फीता लेंगे और 20 मिटर के लेंथ पर इसको रख करके मदध वाले बिन्दू से जब इसको इसकेल के मादेम से मापेंगे तो यह इसका वर्साइन होगा इसी प्रकार से next वाले बिंदू से 20 मीटर के cord length को ले करके बीच वाले हिस्से को जब ना पेंगे तो वह इसका वर्साइन होगा वर्साइन की length होगी तो दोस्तों I hope कि यहां तक आप लों को समझ में आ गया होगा इसके बाद देखते हैं degree of curve degree of curve is a angle सबस्टेंटेड बाई 30.5 मीटर cord मतलब degree of curve निकालने के लिए 30.5 मीटर cord length के according हम लोग degree of curve माफेंगे जिसमें 30.5 मीटर cord length के असपर्स बिंदू के उपर के तरफ अगर दो रेखा को हम लोग मिलाते हैं तो वहाँ पे x degree का angle बनेगा और नीचे इसी प्रकार से जो cord length होगा उसकी असपर्स बिंदू से नीचे जब दोनों radius को मिलाएंगे तो वहाँ पे भी एक प्रकार का degree बनेगा एंगल बनेगा जिसको ही हम लोग degree of curve के रूप में जानते हैं दोस्तो इसके पहले वाले मीडियो में मैंने वर्साइन के बारे में बताया है तो वर्साइन वाला वीडियो देख लिजेगा वर्साइन को सेम मेजरमेंट करते हैं करम में भी तो उसको आप लोग देख सकते हैं इसके बाद देखते हैं super elevation के बारे में super elevation is the amount by which one of the rail is raised with reference to the other rail of a track मतलब super elevation वह रासी है जिसके द्वारा किसी एक rail को track के दूसरे rail के संदर्व में उठाया जाता है इसमें outer rail inner rail से उपर होता है उठा हुआ होता है इसके बाद देखते हैं super elevation का concept super elevation क्यों जरूरी है जैसे यह एक straight line है सीधी line है तो इसमें जो train आएगी तो इस train का जो weight होगा वहार होगा वह सीधे नीचे के तरफ होगा का straight और इसका gravitational force भी नीचे ही होगा same condition में और जब कोई train किसी curve से गुजरती है अर्थात curve line से गुजरती है तब क्या होगा जैसे यह एक bogey है train का डिबबा है और यह train एक curve line पर गुजर रही है जो नीचे indicate करके मैंने दिखाया है यह एक curve line है और इसके चक्के इस पर गुमती हुई run कर रही है तो इस bogey का जो centrifugal force होगा अपके अंद्री बल होगा वह outer rail के तरफ होगा और इसका weight होगा यह नीचे होगा तो इसका resultant force होगा इधर outer rail के तरफ जो की इस rail के चक्के पर पड़ेगा अथात अंदर वाले rail से ज़्यादा बाहर वाले rail पर इसका force पड़ेगा और बाहरी rail के चक्के पर ही क्यों लगेगा क्योंकि ट्रेंज रन कर रही है और रन करने के दोरान अगर curve आता है तो वह बाहर के तरफ ही इसका बल लगता है अब इसी बल को संतुलित करने के लिए जो outer rail होते हैं जिस पर force पड़ रहा है उसको थोड़ा सा उठा देते हैं जो की resultant force को नगर्ड कर देता है तो इस प्रकार से curve में outer rail को हमेशा high रखा जाता है inner rail से इसके बाद देखते हैं check rail in curve curve में check rail कब लगाया जाता है तो curve में check rail 8 degree के curve के लिए या 8 degree से अधिक के curve के लिए लगाया जाता है यह important बिंदू था इसको आप लोग याद रखेगा और इस curve में जो check rail लगे होंगे तो check rail और rail के बीच जो clearance होंगे हो 44 mm होगा 44 mm निवन्तम क्लेरंस इच कर्वाफ लेंथ ग्रेटर थें 250 मीटर शुट्री फैवली बी प्रवाइड विट एसीजे अन आइधर साइड एसीजे शुट बी लोकेट इन स्टेट ट्रेक एट 100 मीटर अवे फ्राम देंजेंट पोइंट मतलब 250 मीटर से अधिक लंबाई के प्र प्रादान किया जाना चाहिए एसीजे को असपर्स बिंदू से 100 मीटर की दोरी पर सीधे ट्रेक में इस्तित होना चाहिए तो दोस्तों आई होप कि वीडियो अपनों को पसंद पड़ा होगा तो पसंद पड़ा होगा तो प्लीज लाइक कमेंट और सेर जरूर किजिएगा और जो भी नए दोस्त हमारे चैनल पर विजिट कर रहे हैं तो उनसे निवेदान है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लिजेगा ताकि ऐसे लेटस्ट वीडियो अपनों को मिल सके और जो भी हमारे पुराने वीडियोज को नहीं देखे हैं तो प्लेलिस्ट में जाकर कर देख लेजिएगा थेंक यू